हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस youtube Channel में। दोस्तों JBCCI-XI को लेकर के बड़ी मीटिंग अपडेट आ चुकी है। आप लोगों को बता दें कि सितंबर के महीने में दो तारीख को ये मीटिंग होने जा रही है। दोस्तों, कोलकाता में ये बैठक होगी। इस बैठक में कौन-कौन लोग शामिल होंगे, किस मुद्दे पर बातचीत होगी, इसी टॉपिक पर आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि डीजीएमएस यानी कि director general of mine safety के तहत जो आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, mining sardar, overman, surveyor, second class manager, first class manager, coal या मेटल सभी के लिए, उन सभी लोगों के लिए हमारे पास multiple choice question MCQ notes available है। दोस्तों, अगर आप लोग ये नोट्स लेना चाहते हैं तो मुझसे कॉल या मैसेज करके बात कर सकते हैं। मेरा कॉलिंग नंबर और व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने शो हो रहा है। दोस्तों, साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि 25 अगस्त से हम उनके लिए कोचिंग भी स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास रेगुलेशन का कोल माइंस रेगुलेशन 2017 से एक न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि JBCCI-XI यानी कि जो है अपना वेतन समझौते को लेकर के 2 सितंबर को कोलकाता में होगी छठवीं बैठक। हंगामे से जो है अपना भरपूर के आसार हैं कि इसमें जो है अपना बैठक में हंगामा हो सकता है। यह हंगामा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि मैनेजमेंट का कहना है 3% 5% वेतन इंक्रीमेंट का, जबकि हमारे मजदूर संगठन का कहना है कि कम से कम 50% तो मिलना ही चाहिए। कम से कम जो है अपना 20 से 25% पर हमारे मजदूर संगठन मान जाएंगे। आप लोगों को बता दें कि कोयला वेतन समझौते को लेकर के joint bipartite committee of coal industries की छठी बैठक हंगामेदार होने वाली है। बैठक जो है अपना 2 सितंबर को कोलकाता में कोल इंडिया लिमिटेड के हेडक्वार्टर में होगी। इसको लेकर के कोल इंडिया लिमिटेड के जो है अपना कार्मिक निदेशक अजय कुमार चौधरी ने बुधवार को जो है अधिसूचना जारी कर दी है, यानी कि कल अधिसूचना जारी हुई, जिसमें करीब जो है अपना 2,65,000 मजदूरा जो मजदूर जो हैं उन लोगों के वेतन समझौते को लेकर के बातचीत होनी है। कोयला क्षेत्र में वेतन समझौते को लेकर के मैनेजमेंट और यूनियन के बीच में अपने अपने एजेंडे हैं। इस पर जो है बामुश्किल सहमति बनने की संभावना है। पांचवी बैठक में बात नहीं बनने पर जो है अपना कोल मंत्री श्री प्रहलाद जोशी जी के सामने लिखित रूप से हस्तक्षेप करने का जो है कहा गया। इसके बाद कोल मंत्री श्री प्रहलाद जोशी जी ने सचिव को उनका दायित्व समझाया और उन्होंने कहा कि जल्द से जल्द जो है अपना इसका समझौता करिए। इसी को लेकर आपको बता दें कि बहरहाल जो है अपना 2 सितंबर को होने वाली बैठक में कोल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन श्री प्रमोद अग्रवाल जी, इनके अलावा निदेशक कार्मिक विनय रंजन जी, बीसीसीएल सीएमडी जो है अपना समीरन दत्ता, सीसीएल के सीएमडी पीएम प्रसाद, ईसीएल के सीएमडी पीएस मिश्रा, सीएमपीडीआईएल के सीएमडी मनोज कुमार, इनके अलावा एनसीएल के सीएमडी भोला सिंह, कार्मिक निदेशक सुनील दत्त जो है अपना इनमें शामिल होने वाले हैं। इनके अलावा जो हमारे मजदूर संगठन है, जिसमें चार मजदूर संगठन को इसमें शामिल किया गया है, जिसमें जो है अपना सी टू के सुजीत बनर्जी, इनके अलावा जो है अपना डी डी रामानंदन जी, अरूप चौधरी, इनके अलावा जो है अपना एच एम एस के नाथूलाल पांडे जी, एस के पांडे जी, इनके अलावा जो है सीतारमैया, हरिद्वार आर सी सिंह, लखनलाल महतो, यह जो है अपना शामिल होने वाले हैं। आप लोगों को बता दें कि बी एम एस के तरफ से लक्ष्मण रेड्डी और सुरेंद्र कुमार पांडे जो है अपना इसमें शामिल होंगे। तो दोस्तों इन सब लोग को जो है अपना शामिल होने जा रहे हैं। आप लोगों को बता दें कि कोल इंडिया लिमिटेड जो है अपना वित्तीय संकट का रोना रो रहा है। उन्होंने कहा है कि बीसीसीएल, इसके अलावा ईसीएल और अपना जो है सीसीएल पर भारी बोझ पड़ेगा और यह कंपनी जो है बंद के कगार पर आ सकती है। हमने अगर 50% सैलरी इंक्रीमेंट कर दिया तो अपना जो है कोल इंडिया लिमिटेड की ये जो कंपनियां हैं ये बंद की कगार पर आ सकती है, ऐसा जो है अपना कोल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन श्री प्रमोद अग्रवाल जी का कहना है। दोस्तों हमें ये उम्मीद है कि 15 से 20% ही सैलरी इंक्रीमेंट होगी। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। साथ ही जो है कमेंट ज़रूर करें, रिप्लाई भी ज़रूर मिलेगा। Thank you friend, thanks for watching.